हेलो गाइस, आप सभी कैसे हैं? और इस कोरोना काल में I hope so आप सभी बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो इस वीडियो में मैं लेके आया हूं आपके लिए एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट। जो भी बाइक यूज़ करते हैं, बाइकर्स हैं, कोई भी बाइकर हो, ये नहीं कि कोई हमारी तरह स्पेशली बाइकर हो, कोई भी एनी बाइकर हो, उसके लिए ये helmet bluetooth intercom device बहुत ही मतलब कि शानदार डिवाइस होता है। आप जैसे बाइक चला रहे हैं, एकदम कॉल आ जाए तो आपको रुक के कॉल देखना पड़ता है, फिर उठाना होगा, फिर काफ़ी समय वेस्ट होता है। तो bluetooth intercom device में ऑटोमेटिकली आपकी कॉल कनेक्ट हो जाती है और हेलमेट में आपके माइक लगे होते हैं और स्पीकर लगे होते हैं, तो उसी से आप बात कर सकते हैं। तो ये बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। जो मैं प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ वो है cardo freecom 4 plus device, और ये यूके का प्रोडक्ट है। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, सेना से काफ़ी बेटर है और इसमें बहुत शानदार फीचर्स हैं। इस वीडियो को हम तीन सेक्शन में डिवाइड करेंगे। सेक्शन वन में हम Unboxing करेंगे, तो बताऊंगा इसमें इस बॉक्स पे आप बाय करते हैं तो क्या-क्या मिलता है। सेकंड में हम बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में, और थर्ड में हम बात करेंगे जो मैं हेलमेट में कैसे फिट कर सकते हैं अपने इस intercom device को। तो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Jaat On Wheels में। तो शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट सेक्शन की बात करते हैं Unboxing की। तो cardo का जो हमारे पास डिवाइस है freecom 4 plus, ये ऑलरेडी मेरे Unboxing हो चुका है और इसका बॉक्स इस तरह से दिखाई देता है। और मैंने ये इसको बाहर से मंगाया, यूके यूएसए से मंगाया था, इस वजह से हमें इसको ओपन करके लाना पड़ा, नहीं तो बाहर दिक्कत हो जाती है और काफ़ी इस पे चार्जेस लग जाते हैं अगर पकड़ा जाए तो। तो हम खोल के लाते हैं इस चीज़ को। तो ये बॉक्स है, इसमें सारा डिवाइस है, मैं आपको दिखा दूंगा क्या-क्या है। और ये मैनुअल गाइड है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें सारा सिस्टम दिखाया हुआ कि कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने हम डिवाइस को, जो intercom device है। तो मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको इसमें क्या-क्या है। और लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा मैंने GoPro 10 का Unboxing की थी और उसका फीचर्स के हमने बात करी थी, और इसके अलावा हमने उसका जो व्लॉगिंग सेटअप तैयार किया था, ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, आप देख सकते हैं अगर आपको GoPro के बारे में जानना है तो। तो हम बात करते हैं अभी अपने cardo की। तो सबसे पहले मैं दिखा दूं, ये है स्पीकर्स, और ख़ासियत क्या है इनकी, ये JBL के स्पीकर्स हैं, बहुत ही शानदार है। JBL तो आपको पता ही है, बहुत ही इंटरनेशनल ब्रांड है JBL का, और बहुत ही प्यारी आवाज़ आती है। तो पहला स्पीकर्स। सेकंड ये है हमारा जो मेन डिवाइस है cardo का, ये देख लीजिए, बहुत ही खूबसूरत डिवाइस है और वाटर रेसिस्टेंट है ये।
और बैटरी बैकअप भी बहुत ही 10 से 12 घंटे का बैटरी बैकअप होता है इसमें। और ये है देखिए माइक, और इसमें दो तरह के माइक दिए हैं। ये ओपन हेलमेट अगर आपके पास है तो उसमें ये माइक लगेगा। ये हमारा क्लैंप है जो हेलमेट के साथ अटैच होगा। तो इसमें भी दो तरह के क्लैंप दिए हैं, एक ग्लू के साथ आता है जो आप स्टिक करके चिपका सकते हैं परमानेंट, और ये है आप रिमूव कर सकते हैं इसको। तो जो भी आपको सूटेबल लगे वो आप इसको लगा सकते हैं। मैं दूसरा भी दिखाता हूँ आपको। ये है हमारा क्लैंप, हेलमेट का क्लैंप। ये डाटा केबल है इसके साथ, और इसमें ये देख लीजिए टाइप सी नहीं है ये। और ये मैं दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या क्या है। मैं अभी बता रहा था जैसे आपको, ये है देखिए, एक तो ये मैंने आपको ये ये ओपन हेलमेट के लिए ये वाला आपका माइक लगेगा। अगर अगर आपका ओपन हेलमेट नहीं है तो ये वाला माइक आप यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही कर सकते हैं, लेकिन दोनों अलग अलग दो माइक दिए गए हैं आपको इस कार्डो में, freecom 4 में। और इसके अलावा मैंने आपको बताया था, ये देखिए ग्लू स्टिक, ये जो है क्लैंप है, ये हेलमेट के अंदर फंस जाता है। क्लैंप मैं दिखाऊंगा अभी लास्ट में जब हम अपने हेलमेट में इसको इंस्टॉल करेंगे। और ये ग्लू दिया हुआ है ताकि आप फिक्स कर सकें अपने हेलमेट को, अपना इसमें बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये दोनों ऑप्शन है आपके पास, तो दो दो ऑप्शन दिए हुई है, माइक की और इस अपने क्लैंप की। इसके अलावा इसके अलावा हमें ये अल्कोहल पैड दे रखे हैं सफाई के लिए, ताकि वहाँ डस्ट डुस्ट ना रहे। तो ये दो तरह के वेलक्रो दिए गए हैं, राउंड शेप में और स्क्वायर शेप में। ये देखिए, ये आप यूज़ कर सकते हैं, अपने हेलमेट में स्टिक कर सकते हैं। इसका यूज़ जो मेन है कि जो हमारे स्पीकर्स हैं, जो JBL के स्पीकर दिए हैं, उसको हमें स्टिक करना होता है हेलमेट के अंदर। तो ये पहले फिक्स करना पड़ेगा हेलमेट के अंदर, उसके ऊपर वो स्पीकर्स इसमें साथ अटैच हो जाएंगे इस तरह से। ये ये जो है, ये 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 तो इस तरह से ये लग जाएंगे। तो मैं वो सारा इंस्टॉलेशन करके दिखाऊंगा आपको। तो टोटल ये प्रोडक्ट हमारे साथ आते हैं, मैंने दिखाया आपको, और ये हमारी होगी Unboxing. तो गाइस अभी हम सेकंड सेक्शन की बात करते हैं और cardo में क्या-क्या फीचर्स हैं, क्या-क्या इसके फंक्शंस हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और सबसे पहले ये device है cardo का, बहुत ही प्यारा स्लीक device है और बहुत ही शानदार है। तो इसके मैं सारे जो फंक्शन है उसके बारे में बात करता हूँ। जैसे कि फर्स्ट ये है, ये है मीडिया बटन है। अगर आपने अपना म्यूज़िक चलाना हो तो यहाँ म्यूज़िक और एफएम के लिए ये मीडिया बटन है।
और ये है अपना कॉल बटन और फ़ोन बटन। आपने अपने फ़ोन को कनेक्ट करना हो ब्लूटूथ से तो ये यहाँ से किया जा सकता है। और ये है intercom बटन। और दूसरे राइडर से आप अपने डिवाइस को कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये intercom बटन यूज़ किया जाता है। और ये है फ्री रोलर। फ्री रोलर आप इससे वॉइस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो गाइस ये है क्लैंप जो हमारे हेलमेट में फिक्स हो जाएगा। ये जो दिया हुआ स्लॉट, इसको आप हेलमेट में फिक्स कर सकते हैं। और हमने जो है अपना डिवाइस को क्लैंप के साथ कैसे अटैच करना है तो ये देख लीजिए, ये दोनों एक साथ लगाए जाएंगे। तो सबसे पहले इसको ये देखिए बिल्कुल मैच करके आप इसको पीछे से जाके प्रेस करना है। ये ये यहाँ से ये देखिए, ये बिल्कुल अंदर चला गया और आवाज़ आती है कटक की, तो इससे पता चलता है कि ये आपका पूरी तरह फिक्स हो जाएगा और गिरेगा नहीं फिर ये। ये आप देख भी सकते हैं। और उसके बाद हम ये अपना माइक को फिक्स कर सकते हैं। ये इसके साथ ये जैक दे रखा है। और, और उसके बाद स्पीकर्स को भी हम लगा सकते हैं, वो भी ये एक जैक दे रखा है यहाँ से। तो इस तरह पूरा सेटअप तैयार हो जाता है और ये हेलमेट में हम लगा सकते हैं। तो ये काम कैसे करता है वो देख लेते हैं। cardo का डिवाइस स्टार्ट करने के लिए हम ये दोनों बटन फ़ोन और ना मीडिया को दबाएंगे तो ये ऑन हो जाता है। और ये इंडिकेटर आप देख पा रहे होंगे, इंडिकेटर चल रहा है। It means कि ये हमारा डिवाइस शुरू हो गया है। और अब हमने इसको अपने मोबाइल से कैसे कनेक्ट करना है, तो गाइस सबसे पहले क्या करना है, अपने जो cardo का डिवाइस है उसको अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट करना है। तो उसके लिए हमें ये जो मोबाइल का बटन दिया गया है इसको पाँच सेकंड के लिए हमने प्रेस करना है और ये ब्लिंक करने लगेगा। तो अब हम अपने मोबाइल पे जाएंगे साथ में, और ब्लूटूथ ओपन कर रखा है मैंने ऑलरेडी, और पेयर है न्यू डिवाइस पे हम जाएंगे और ये freecom का आ गया है, यहाँ शो कर रहा है और ये कनेक्ट कर रहे हैं। अलाउ पेयर करो जी। तो ये हमारा मोबाइल डिवाइस कनेक्ट हो गया है हमारे intercom device के साथ। ये देखिए लिखा हुआ है कनेक्टेड, और बैटरी जो है वो हंड्रेड परसेंट शो कर रही है इसके अंदर। तो इस तरीके से हम अपने मोबाइल को बहुत ही सिंपल तरीके से कनेक्ट कर देंगे। और इसी तरह अगर आपको ब्लूटूथ दूसरे अपने डिवाइस से कनेक्ट करना है तो आपको intercom का बटन दबाना है और इसी तरह ब्लिंक ब्लिंक करने लगेगा, तो दूसरा डिवाइस को भी सेम दबाना है। तो इस तरह से दोनों पेयर हो जाएंगे। और सबसे जो ख़ास बात है वो मैं बता दूं, ये जो डिवाइस है हमारा यूनिवर्सल एक डिवाइस के साथ कनेक्ट हो सकता है। It means कि कोई दूसरी कंपनी का कोई आपका फ्रेंड के पास डिवाइस है, जैसे वी नेट we six है, सेना है, कोई भी अलग ब्रांड का डिवाइस है intercom, तो उससे भी कनेक्ट कर सकते हैं। करना क्या है आपको, तो सबसे पहले आपको ये क्लिक करना है intercom का बटन और फिर हमें फ़ोन का बटन दबाना है।
Rider. A. Pairing. Cardo Gateway. Pairing.
तो ये बोलेगा कार्डो गेटवे पेयरिंग, मतलब इट मीन्स अब आपका डिवाइस दूसरी कंपनी का डिवाइस है उससे पेयर करने के लिए रेडी है। तो ये डिवाइस उसको सर्च कर लेगा और पेयर कर देगा। इस तरह से ये डिवाइस किसी भी कंपनी का ब्लूटूथ डिवाइस है उससे कनेक्ट हो सकता है। जो कार्डो और सेना दोनों ही इंटरनेशनली ब्रांड हैं और बहुत ही बेस्ट ब्रांड है motorcycle helmet के intercom device में, और सबसे ज़्यादा ये दोनों ही चलते हैं। लेकिन जो कार्डो है थोड़ा अप हैंड है जो उससे सेना से। उसमें क्या है कि इसमें वाटर प्रूफिंग उससे बेटर है, तो एज मैंने पढ़ा है जो भी है। और दूसरा ये जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है बहुत ही सॉलिड है, ये ये चीज़ बहुत ही सॉलिड है। तीसरा चीज़ क्या है, तीसरा ये है कि इसको आप वॉइस कमांड करके इसको यूज़ कर सकते हैं। आजकल हम मोबाइल यूज़ कर रहे हैं वॉइस कमांड से, उसी तरह हम अपने intercom device को भी वॉइस कमांड से यूज़ कर सकते हैं। जैसे hey Cardo start music, hey Cardo stop music, इस तरह से इसमें कई तरह के वॉइस कमांड दिए गए हैं जिससे आप बहुत ही ईजीली आप बाइक चलाते चलाते इसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें और फीचर है कि आपको जैसे कॉल आई हुई है, आप अपने दूसरे राइडर को भी कॉल फॉरवर्ड कर सकते हैं। इसमें इस कार्डो में ये फीचर दिया गया है, आप अपना म्यूज़िक दूसरे राइडर के पास फॉरवर्ड कर सकते हैं। और इसमें एफएम रेडियो भी दिया गया है, FM radio, international FM radio है इसके अंदर। और ये freecom 4 plus मॉडल है जो चार राइडर के साथ कनेक्ट कर सकता है। हमारे साथ एक दूसरा राइडर जा रहा है, उसने दूसरे ब्रांड का ले रखा है अपना intercom device, तो हम एक राइडर से ये कनेक्ट कर सकते हैं, बाकी अपने तीन राइडर हमारे कार्डो के हो जाएंगे। तो इस तरह से हम इसको कनेक्ट कर, कर सकते हैं तीन चार राइडर के साथ। अपने फ़ोन के साथ तो कनेक्ट हो ही जाएगा। और वॉइस कंट्रोल है, ये वॉइस कमांड है ये इसके अंदर, वॉइस कमांड से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया फीचर लगे मुझे इसके। और कॉस्टिंग बता दूं, मुझे ये आया है यूएसए से लगभग बारह हज़ार सात सौ रुपये में सिंगल पीस। मैंने दो पीस मंगाए हैं, तो एक सिंगल पीस पड़ा है बारह हज़ार सात सौ रुपये का, तो नॉट ए बैड डील। तो ये हमारा था सेकंड सेक्शन। तो अब चलते हैं थर्ड सेक्शन की तरफ। अब हम इसको अपने हेलमेट में इंस्टॉल करते हैं। ये है हमारा एस एम के का हेलमेट और इसके अंदर अब हम अपने जो डिवाइस है उसको फिक्स करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। और कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हमें अपने हेलमेट की पैडिंग निकालनी पड़ेगी और उसके अंदर फिर हमें इस डिवाइस को लगाना पड़ेगा। तो मैं अभी इसकी पैडिंग हटा देता हूँ।
इस तरह से एक एक करके सारे पैड को हटा देंगे ताकि हम इसको अच्छी तरह इंस्टॉल कर पाएँ। ये पैड निकाल देंगे, इसी तरह ये पूरे पैडिंग हटा देंगे। ये मेरा ऑलरेडी इसमें जो वी नेट वी सिक्स का इंस्टॉल हुआ पड़ा है उसको मैंने निकाल के अब इसमें हम कार्डो का सिस्टम लगाएंगे। तो ये गाइस हमने पैडिंग निकाल दी है अपने हेलमेट की, इस तरह से ये देखिए बिल्कुल पैडिंग निकाल के ये बिल्कुल गंजा हो गया है। और हमें अब यहाँ पे अपना जो स्पीकर्स है उसको फिक्स करना है और ये वेलक्रो के लिए जगह दी गई है। जो हमारे जो स्पीकर फिक्स होंगे तो वेलक्रो आपको जो दो राउंड के दे रखे थे उसको भी यहाँ फिक्स करना पड़ेगा दोनों साइड में, लेफ़्ट और राइट में। और जो हमने अपना जो डिवाइस है वो हम लेफ़्ट साइड पे लगाएंगे ताकि हमारा इजी ऑपरेट हो जाए। तो इस हिसाब से हमें जो हमें जो दे रखे हैं स्पीकर्स उसकी जो कनेक्टर है उसको उसी साइड पे रखना पड़ेगा, लेफ़्ट साइड पे। तो मैं कनेक्ट कर देता हूँ इसको। ये है जे बी एल का स्पीकर। तो एक तो हम यहाँ पे जो स्लॉट दिया गया है हेलमेट के अंदर, ये देखिए, एक तो हम यहाँ लगा देते हैं इसका, और फिर दूसरा हम लगा देंगे यहाँ पे। ये वेलक्रो के अंदर ये आराम से अटैच हो जाता है। तो ये हमारे स्पीकर फिक्स हो गए हैं। अब मैंने माइक लगाना है, माइक। तो गाइस जहाँ माइक फिट करना है वहाँ पे पहले थोड़ा जो आपको अल्कोहल का स्वैब दिया गया है उससे पहले साफ़ कर लेते हैं जगह को, ताकि ये डस्ट साफ़ हो जाए अच्छी तरह और ग्लू जो चिपकने में बहुत ही आसानी रहेगी। तो इस तरह से मैंने इसको साफ़ कर दिया है। तो ये हम यहाँ पे चिपका देंगे आराम से, यहाँ पे यहाँ पे हमने चिपका दिया है वेलक्रो को, और इसके ऊपर आराम से हमारा माइक आज चिपक जाएगा। ये ये लग गया हमारा माइक। पहले हमने स्पीकर लगाए, फिर ये लगा दिया हमने माइक को। तो गाइस जो पैडिंग लगाने से पहले मैं ये कनेक्टर को पहले फिक्स कर देता हूँ लेफ़्ट साइड पे, और उसके बाद ही फिर हम अपनी पैडिंग लगाएंगे। तो इस तरीके से हमारा ये कनेक्टर लग गया है। अब सीधा यहाँ पे डिवाइस लग जाएगा फिर उसके बाद, ये देखो ऐसे। तो इस तरीके से मैंने पूरी पैडिंग कर दी है हेलमेट में, और ये हमारा क्लैंप लग गया है हमारे लेफ़्ट साइड पे, और इसकी वायरिंग सारी अंदर है, और इसके स्पीकर्स दोनों लेफ़्ट और राइट पे लगा दिए हैं। माइक हमने यहाँ पे आगे लगा दिया है, इधर आगे की तरफ, ये आप देख पा रहे होंगे ये माइक लगा हुआ है। और स्पीकर यहाँ पे लगे हुए हैं, यहाँ पे। तो इस तरह से पूरा हेलमेट में हमने फिक्स कर दिया है। और अब मैं डिवाइस को लगा के दिखा देता हूँ आपको, जो हमारा intercom device है। तो लगाने का तरीका ये है कि जो ये स्लॉट बना है, ये ये सबसे पहले आगे जाएगा इसके अंदर, और फिर ये पीछे से बंद कर देना है। ये आवाज़ आनी चाहिए इस तरह से। इस तरह हमारा helmet intercom device को हमने अपने एसएम के हेलमेट में फिक्स कर दिया है, लगा दिया है। तो इस तरीके से लगा सकते हैं। अगर आपको कोई भी क्वारी हो, आपको कुछ भी समझना हो, आपका ओपन फेस अगर हेलमेट है तो उसके लिए दूसरा माइक आपको यूज़ करना है, जैसे कि ये वाला, ये करना है। तो इस तरह से ये हमारा लग गया है। तो जस्ट इसको दोनों को प्रेस करेंगे तो ये हमारा ऑन हो गया। तो इस डिवाइस को अपने फ़ोन से कनेक्ट कीजिए ब्लूटूथ के थ्रू, और अपने दूसरे राइडर्स को भी कनेक्ट कर दी कर दीजिए अपने intercom बटन के थ्रू, और मज़े लीजिए अपने इस डिवाइस के। तो अभी आपने देखा कि cardo का freecom प्लस तो कैसे हेलमेट में इंस्टॉल करना है और इसके फीचर्स, इसकी Unboxing. तो आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा एक कमेंट ज़रूर करना, और कुछ भी इस डिवाइस के बारे में आपको पूछना है तो मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा भी कोई क्वेरी हो आप मुझे इंस्टाग्राम हैंडल पे मैसेज कर सकते हैं। मेरा हैंडल है Jaat On Wheels पे। तो अंत में दोस्तों, राइड हार्ड राइड से वंदे मातरम एंड जय हिंद।